नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप और मैं हूं शुभी आपके साथ। इस वक्त की बड़ी खबर सामने आई है जहां औरंगाबाद के बीजेपी के सांसद Sushil kumar singh पर नक्सली हमला होने से बाल बाल बच गया। आपको बता दें कि दानापुर के मिलिट्री इंटेलिजेंस को जब ये बात इनपुट के तौर पर मिली तो वो वहां पर पहुंचे और इस बड़ी घटना को होने से रोक लिया। और आपको बता दें कि इससे पहले भी bihar में कई सारी ऐसी घटनाएं सामने आई है जहां पर नक्सलियों ने कई बड़ी घटनाओं को अंजाम दिया है, लेकिन जब सारा मामला शांत हो चुका है और ऐसे में एक बार फिर से नक्सलियों द्वारा इस तरीके की घटना को अंजाम देना एक बड़ी राजनीतिक हत्या हो सकती थी, लेकिन दानापुर मिलिट्री इंटेलिजेंस की तरफ से इसे रोक लिया गया है। और क्या कुछ खबर है आपको बताते हैं। आपको बता दें कि दानापुर स्थित मिलिट्री इंटेलिजेंस यूनिट से मिले इनपुट की वजह से नक्सलियों द्वारा औरंगाबाद के सांसद Sushil kumar singh पर हमले की एक बड़ी योजना विफल हो गई। सांसद इमामगंज प्रखंड के अंतर्गत पथरा गांव जाने वाले थे। इसकी जानकारी मिलने पर बाइक सवार नक्सलियों की टीम हथियार और विस्फोटकों के साथ रानीगंज और पथरा के बीच सांसद पर हमला करने के लिए घात लगाए बैठी थी। नक्सलियों के मंसूबे का पता चलते ही मिलिट्री इंटेलिजेंस के अधिकारियों ने तुरंत bihar पुलिस के वरीय अधिकारियों के साथ ही सांसद से संपर्क किया। इस दौरान सांसद सड़क मार्ग से पथरा के लिए निकल चुके थे। मिलिट्री इंटेलिजेंस के अधिकारियों ने तुरंत उन्हें अपना कार्यक्रम रद्द कर वापस लौटने की सलाह दी। इसके बाद पुलिस के अधिकारियों ने भी सांसद से बात की, जिसके बाद वह पथरा जाने की योजना छोड़कर बीच रास्ते से वापस लौट गए। नक्सलियों के इलाके में मौजूद होने की जानकारी मिलने के बाद पुलिस और सीआरपीएफ की अलग-अलग टीमें छापेमारी में जुट गई थी। औरंगाबाद के रफीगंज पुलिस की विशेष ने कुख्यात रविरंजन पासवान उर्फ अवधेश सहित तीन को गिरफ्तार कर पूछताछ कर रही है। पुलिस इस गिरफ्तारी के संबंध में फिलहाल कुछ नहीं बोल रही, पर तीनों की गिरफ्तारी को सांसद पर हमले की योजना से जोड़कर देखा जा रहा है। पथरा गांव के एक समर्थक की पत्नी की हत्या भी हाल में ही हो गई है। दानापुर से मिलिट्री इंटेलिजेंस के अधिकारी का फोन आया। उन्होंने हमले की योजना की जानकारी देते हुए पथरा जाने से उन्हें मना किया और उन्होंने तुरंत अपने कार्यक्रम को रद्द करके वापस लौट गए। तो एक बड़ी राजनीतिक हत्या आज टल गई है। आपको बता दें कि सांसद Sushil kumar singh जब पथरा गांव जा रहे थे तो उस दौरान दानापुर मिलिट्री इंटेलिजेंस की तरफ से उन्हें ये सूचना दी गई कि आप वहां नहीं जा सकते, कुछ नक्सली हमले आप पर होने की आशंका जताई जा रही है और ऐसे में वो वापस अपने घर को लौट गए। वो उस कार्यक्रम में वो शामिल नहीं हुए। फिलहाल के लिए इतना ही। ऐसे ही अपडेट्स के लिए आप हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए News4Nation। नमस्कार।